हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel anoop study में। ये जो है आपका दूसरा दिन है, जिसमें से पहले दिन जो आपका चला था जो है कि वर्गमूल एवं घनमूल, जिसमें से आपको जो है कि एक से लेकर के पंद्रह तक के प्रश्नों को हम बताए थे। यदि आप अभी तक उसे नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, वहां से जाकर देख सकते हैं, या हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे जो है कि आपको सही वीडियो इस तरह से मिलते रहेंगे। तो ये आपका दूसरा दिन है जो कि आपका शुरू किया जा रहा है प्रश्न नंबर सोलह से, जिसमें से आपको पहले दिन में एक से लेकर के पंद्रह तक के प्रश्नों को बताया गया था। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर सोलह। प्रश्न नंबर सोलह आपको दिख रहा है, पांच अंकों की बड़ी से बड़ी वह कौन सी संख्या है जो एक पूर्ण वर्ग हो। यानी कि आपको बताना है कि पांच अंकों की वह कौन बड़ी से बड़ी संख्या है जो एक पूर्ण वर्ग हो। तो हम लोग जानते हैं कि पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या आपका होता है निन्यानवे हजार नौ सौ क्या निन्यानवे, यानी कि पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होती है निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। तो आपका ऑप्शन भी दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे भी दिया है, तो ये नहीं कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। तो फ्रेंड्स हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। अभी ज़्यादा स्टूडेंट क्या करते हैं कि जो आपका मिल रहा है वही आपका ऑप्शन सही कर देते हैं, ऐसा नहीं है। अभी तो ये जो है कि पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी यह संख्या है जो कि यह एक पूर्ण वर्ग नहीं है, तो आपको फाइंड करना है कि पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो आपकी वह पूर्ण वर्ग है। चलिए ऑप्शन तो आप पहले ही देख लिए हैं, तो इसको जरा हम लोग सॉल्व करते हैं। वर्ग यानी पूर्ण वर्ग की बात हो रही है, तो देखिए यह भाग विधि है। कौन सी विधि? भाग विधि। और दूसरा होता है गुणनखंड विधि। तो फ्रेंड्स आप लोग गुणनखंड विधि यदि करते हैं तो ज़्यादा आपका प्रोसेस बड़ा हो जाएगा, तो हम लोग भाग विधि करेंगे। देखिए यदि आपको जो है कि भाग विधि से वर्गमूल और गुणनखंड विधि से नहीं आता है और घनमूल भी नहीं निकालने ढंग आता है आपको, तो इसका जो है कि यदि ज़्यादा कमेंट मिलता है तो हम जो है कि अलग से इसका वीडियो बना देंगे। चलिए हम लोग देखते हैं पहले इसमें इसमें हम लोग को वर्गमूल निकालना है कि यह इसका वर्गमूल क्या है, यानी कि ये तो नौ निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या हो गई, लेकिन वह बताना है बड़ी से बड़ी संख्या पाँच अंकों की जिसका हम लोग पूर्ण वर्ग निकाल सकते हैं। तो यह पूर्ण वर्ग नहीं है, तो बड़ी संख्या ये है लेकिन पूर्ण वर्ग अभी है नहीं, तो देखते हैं क्या मिलता है। इसमें हम लोग इकाई के तरफ से दो दो का जोड़ा लगाते हैं, ठीक है। तो इसका एक जोड़ा बना, इसका एक जोड़ा, इसका जोड़ा नहीं बना है तो मान लेंगे कि यह कितना है, जीरो, ठीक है। अब देखिए पहले हम लोग इसको जो है कि डिवाइड करेंगे। हम लोग ऐसा अंक लेंगे जिसमें उसी अंकों से गुणा करने पर आपका नौ आना चाहिए, नौ से अधिक नहीं आना चाहिए, भले उससे क्या हो जाए, कम हो जाए। जैसे हम लोग पहले दो लेंगे, तीन लेंगे और क्या लेंगे, चार, पाँच, ऐसे करते करते हम लोग चलेंगे। ध्यान दीजिएगा, समझने वाली बात है, इसलिए जो है कि ये थोड़ा प्रोसेस बड़ा होगा।
यहाँ से तो देखिए यदि हम लोग दो लेते हैं तो यहाँ पर एक बार दो लिखा जाता है, एक बार यहाँ पर दो, ठीक है, एक बार यहाँ पर दो लिखते हैं, ठीक है, ऐसे। अब देखिए क्या गुणा करने पर आपका नौ आता है, दो दूनी के चार, अभी नौ नहीं आया यानी या नौ के करीब भी नहीं पहुंचा है, तो दो दूनी के चार अभी नौ से बहुत कम है। तो देखते हैं दो में तो अभी जो है कि उसके निकट भी नहीं, नहीं पहुंच पाया है, तो तीन रख कर देखते हैं, तो यहाँ पर तीन रखते हैं, यहाँ पर तीन, यहाँ पर भी क्या तीन। चलिए तीन तिली के कितना नौ, ठीक है, इसके निकट तो पहुंच चुका है। यदि आप लोग कहते हैं कि सर चार रखिए तो चार चौको कितना हो जाएगा सोलह, तीन से अधिक, नौ से अधिक हो जा रहा है ना, तो हम लोग तीन रखेंगे क्योंकि तीन जो है कि आपका सटीक मान आ रहा है, यानी कि नौ आ जा रहा है तीन में, ठीक है। चलिए तो तीन तिली के कितना हो गया नौ हो गया, और हम लोग इसको ऐड करते हैं तो तीन तीन क्या हुआ छः, आप मल्टीप्लाई करते हैं इससे तो तीन तिली के नौ हो गया, ठीक है। आगे चलिए तो यहां से हम लोग इसको घटाएंगे, तो घटाएंगे तो ये क्या होगा कट जाएगा, बच गया क्या नौ। एक बात याद रखिएगा, जब भी आप लोग ये जो है कि मान उतारेंगे तो आपका ये ज्वाइंट है यानी कि जोड़ा बना हुआ है तो साथ में दोनों आ जाएंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम लोग कौन सा अंक रखेंगे कि इसमें जो है इसमें एक भी रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अब जो है कि छः के पास कौन सा अंक रखेंगे जिसमें जिससे जो है कि इसमें गुणा करने पर आपका निन्यानवे से अधिक ना हो, तो हम लोग यहाँ पर यदि एक रखते हैं और एक से गुणा करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा इकसठ मिलेगा। जरा दो भी रख कर देख सकते हैं, दो दूनी के चार हो गया और दो छः के क्या बारह, यानी कि एक सौ जो है कि चौबीस हो जा रहा है ना। यदि दो रखने पर हम लोग का मान ज़्यादा हो जा रहा है तो हम लोग कितना रखेंगे एक, ठीक है। तो यहाँ पर एक हो जाएगा, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा एक। इसको हम लोग जोड़ेंगे और एक बार मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर इसके नीचे रखेंगे और जोड़ेंगे तो इसके नीचे, तो एक एक कितना हो गया दो और ये हो गया क्या छः। यहाँ पर थोड़ा स्थान छोड़ देंगे क्योंकि यहाँ पर आपको मान रखना है। तो अब यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक एक कम एक हो जाएगा और एक छः क्या छः, ठीक है। चलिए एक में से नौ में से एक घटाइए आठ, ये कितना हो जाएगा तीन, अड़तीस हुआ, बासठ है, अधिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये आपका उतर जाएगा नौ हजार क्या ए सॉरी निन्यानवे, सिर्फ निन्यानवे हुआ, यानी कि आपका हो गया तीन हजार आठ सौ कितना निन्यानवे, ठीक है। अब यहाँ पर आप कौन सा अंक रखेंगे जिसमें उसी से इनमें गुणा करने पर इससे अधिक आपका नहीं होना चाहिए। चलिए नौ रख कर देख लेते हैं, एक बार सात रखिए, देखते हैं सात पे, ठीक है, थोड़ा बड़ा है तो सात सत्ते उनचास को नौ हासिल चार हुआ, सात दूनी के चौदह को सात दूनी के चौदह, ठीक है, चौदह चार कितना हो जाएगा अठारह को आठ हासिल एक हुआ, और जो है कि सात छक छः सात छक बयालीस हुआ, बयालीस से क्या तिरालीस, ठीक है। मान तो अधिक हो जा रहा है सात बार में, चलिए पांच बार लेकर चलते हैं, ठीक है। तो पाँच पच्चीस पच्चीस को पाँच हुआ, हासिल दो हुआ, पाँच दूनी के दस, दो बारह को दो हुआ, हासिल क्या हुआ, एक हुआ, पाँच छः के तीस और तीस से क्या इकतीस। अभी देखिए मान अभी कम है, तीन हजार से मान कम है ना। यदि हम लोग देखिए छः रखते हैं, छः रख कर देखते हैं, छः छः के छत्तीस हो गया, चलिए देखते हैं आता है इस पे कि नहीं। छः छः के छत्तीस को छः हासिल तीन हुआ, छः दूनी के बारह, बारह तीन पंद्रह को पाँच हुआ, हासिल एक हुआ, ठीक है। छः पचे छः छः के छत्तीस को छः हासिल तीन, और छः दूनी के बारह, बारह तीन पंद्रह हुआ, हासिल एक हुआ, और छः छः के छत्तीस, छत्तीस से क्या सैंतीस, यानी कि इसके निकटतम पहुंच चुका है ना। तो चलिए निकटतम तो पहुंच चुका है, तो ये हो जाएगा छः छः बारह को दो हुआ, दो और एक की तीन हुआ, यानी कि छः सौ बत्तीस हुआ। इसको जरा घटा देते हैं हम, नौ में से छः घटेगा तो तीन हो जाएगा, नौ में से पाँच घटेगा तो चार, ये हो जाएगा क्या एक। याद रखेंगे फ्रेंड्स, आपका अभी पूर्ण वर्ग निकल नहीं पाया है, यानी कि पूर्ण वर्ग के लिए आपका देखिए एक सौ तिरालीस आपका मान अधिक हो रहा है, किसमें, नौ हजार निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे में जो मान है आपका एक सौ तिरालीस जो है कि मान अधिक हो रहा है, नौ हजार निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे में एक सौ तिरालीस अंक जो है कि अधिक हो रहा है। तो यानी कि हम लोग इसमें से जो है कि इतना हम लोग मान घटा दे तो आसानी से हम लोगों का पूर्ण वर्ग बन सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स निकाल लेते हैं, निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे में से घटाना है क्या एक सौ तिरालीस, क्लियर है। घटा देंगे तो यह हो जाएगा छः, ये हो जाएगा क्या पाँच, और ये कितना हो जाएगा आठ, यानी कि आपका हो जाएगा निन्यानवे हजार आठ सौ कितना छप्पन, वह बड़ी से बड़ी संख्या होगी पांच अंकों की जिसका हम लोग पूर्ण वर्ग बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं, ऑप्शन ए आपको दिख रहा है, बी भी दिख रहा है, सी भी दिख रहा है, डी भी दिख रहा है, लेकिन हम लोग को देखने में क्या लग रहा है कि डी आपका है निन्यानवे हजार आठ सौ क्या छप्पन, ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स सही है डी, ये जो है कि आपका निन्यानवे हजार आठ सौ क्या छप्पन। तो प्रोसेस आपको अच्छा लगा है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह देख लेते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह कैसे हल करेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह है कि थ्री अंडर रूट में है, फिर अंडर रूट में है zero point zero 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 six four का जो है कि मान ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको देखिए सेम प्रोसेस वही चलेगा। पहले देखिए, पहले यहाँ से ध्यान दीजिएगा, ये आपका वर्गमूल में है पहले, उसके बाद जो मान आपका आएगा उसका जो है कि आप जो क्या निकालेंगे, घनमूल निकालेंगे। तो बिल्कुल आपका प्रोसेस वही है। चलिए हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। पहले तो हम लोग इसका वर्गमूल निकालेंगे, तो वर्गमूल में ध्यान दीजिएगा जीरो जीरो क्या है, जीरो जीरो क्या है, छः चार, ठीक है। पॉइंट के जो बाद अंक है आप इधर से जोड़ा लगाएंगे और पॉइंट के पहले वाला जो है इधर से, ठीक है। इसका मतलब आपका देखिए एक जीरो पहले बढ़ा, इसमें से भी एक जीरो बढ़ेगा, इसमें से भी एक जीरो, एक जीरो बढ़ जाएगा। अब बात है चौंसठ की, ठीक है, तो वह कौन सा अंक है जिसमें उसी से मल्टीप्लाई यदि कर दिया जाए तो आपका चौंसठ हो जाएगा, तो आठ ही आठ ही कितना हो जाएगा, चौंसठ। क्लियर है। यानी कि फ्रेंड्स आपका मिल गया क्या, अंडर रूट, यानी कि थ्री अंडर रूट आपका, इसका यदि वर्गमूल हम निकालते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो क्या हो जाएगा, एट। समझ में आ रहा है। अब हम लोग को इसका जो है आपको क्या निकालना है, घनमूल निकालना है। इसका क्या निकालना है, घनमूल। तो चलिए जरा हम लोग घनमूल भी निकाल कर देख लेते हैं। याद रखेंगे आप, इसमें जो है दशमलव तीन अंक पे है ना, इसका हर एक मान लेंगे, तो दशमलव तीन अंक पे है तो एक पे तीन जीरो ऊपर और एक पे तीन जीरो क्या नीचे बढ़ा देंगे। इसके बाद इससे एक हजार से इसमें यदि मल्टीप्लाई हम लोग कर दें तो आपका सिर्फ हो जाएगा आठ। अब आटा में कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, एक हजार। तो आठ का घनमूल आपका दो होता है और एक हजार का घनमूल दस होता है, तो दस से दो में भाग देंगे तो जीरो पॉइंट कितना होता है, टू। यानी कि आप जो है कि इसका जो है कि टोटल मान आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट टू। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए है जीरो पॉइंट जीरो टू जो कि आपका ऑप्शन नंबर गलत है। ऑप्शन नंबर बी है जीरो पॉइंट टू जो कि आपका ये सही है, यही आपका आया है। ऑप्शन नंबर क्या बी है जीरो पॉइंट टू, सी है आपका दो और डी है आपका इनमें से कोई नहीं। चलिए ऑप्शन ऑप्शन आपका जो है कि ऑप्शन नंबर क्या है, बी है, जो कि आपका ए मान सही है। क्लियर है। चलिए वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए। देखते हैं आठवां है कि थ्री अंडर रूट में यानी कि चार सही बारह बटा में कितना है, एक सौ पच्चीस। इसको जो है कि सॉल्व करना है, जो कि आपका ऑप्शन भी दिया गया है। ऑप्शन आपको दिख रहा है कितना कितना है, चलिए सॉल्व कर लेते हैं। इसमें सबसे पहले करें क्या, देखिए थ्री अंडर रूट में है 125 से चार में गुणा कर देंगे तो आपका 500 हो जाएगा, ठीक है। 125 चौक को 500 होता है। आप 12 आप जोड़ देंगे तो हो जाएगा आपका कितना, 512 बाटा में कितना हो जाएगा, 125। और यहाँ से 512 को हम लोग लिख सकते हैं फ्रेंड्स आठ गुणे आठ गुणे कितना आठ, और डिवाइड बाई 125 को लिख सकते हैं पाँच गुणे क्या पाँच। आप जो है डिवाइड जो है कि एलसीएम द्वारा कर सकते हैं। अब यहाँ से आपका हो जाएगा, इसमें से एक तीन जोड़ा, इसमें से तीन जोड़ा बन गया, तो इसमें से एक आठ बाहर और इसमें से एक पाँच क्या बाहर हो जाएगा। इसको हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे तो डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा वो जरा समझ लीजिए, पाँच एकम पाँच हो जाएगा, यानी कि आपका हो गया क्या, भाग एक बार गई, शेष तीन बच गया, तो हो गया एक सही तीन बटा में कितना पाँच। आपका ये रहा क्या आंसर। ऑप्शन ज्यादा देख लेते हैं हम लोग, क्या क्या ऑप्शन है। ऑप्शन दे रहा है एक सही, ऑप्शन दिया हुआ है कि एक सही तीन बटा में पाँच, दूसरा ऑप्शन है एक सही दो बटा में पाँच, सी है एक सही चार बटा में पाँच, डी है दो सही दो बटा में क्या पाँच, जो कि हम लोग का ऑप्शन मिल रहा है ए, जो कि ए ऑप्शन आपका करेक्ट है, एक सही तीन बटा में क्या पाँच। क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस।
उन्नीस एक zero point zero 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 एक का घनमूल है। फ्रेंड्स आपका जो है कि एक पे पाँच जीरो है, एक से पहले पाँच जीरो है, इसके बाद पॉइंट है, इसका आपको बताना है कि घनमूल आपका कितना होगा। तो घनमूल आपको फाइंड करना है, जो कि आपका ऑप्शन दिया है zero point one, zero point zero one, C दिया है जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन और डी दिया है आपका zero point zero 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 one. Clear है? चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं। घनमूल निकालना है तो पहले तो हम लोग ऐसे कर लेंगे इसको। अब इसका हर एक मानिएगा, एक पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः जीरो बढ़ा दीजिए, ठीक है। आ, इसके बाद डिवाइड में कर दीजिए एक पर नीचे भी छः जीरो, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, परिमेयकरण कहते हैं। अब यह हो जाएगा तीन करणी में हो जाएगा, गुणा करेंगे तो आपका पॉइंट हट जाएगा, सिर्फ वन हो जाएगा, ये तो आपको गुणा आता है। अब इसके बाद यह हो जाएगा एक पे कितना जीरो, छः जीरो, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख और दस लाख करोड़, यानी कि एक करोड़ है, तो एक करोड़ है तो इसका मतलब कि तीन करणी में हो जाएगा, एक का तीन बार गुणा कर सकते हैं। अब बाटा में यदि सौ का हम लोग तीन बार गुणा कर दें, सौ का कितना बार गुणा, तीन बार गुणा, तो दो दो चार दो छः जीरो बढ़ रहा है। अब इसके बाद हो जाएगा इसमें से तीन जोड़ा, इसमें से एक दो बार एक बाहर, इसमें से क्या सौ बाहर, तो यह हो जाएगा एक सौ से यदि एक को हम लोग डिवाइड करते हैं तो आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन। आप लोग डिवाइड करके देख सकते हैं, यहाँ पे सौ से हम लोग भाग दे देंगे, एक में तो डिवाइड नहीं होगा तो जीरो पॉइंट बढ़ाएंगे, यहाँ पर एक जीरो बढ़ाएंगे तो यहाँ पर भी एक जीरो बढ़ेगा। अभी डिवाइड नहीं हो रहा है तो हम लोग जो है कि एक और इसमें जीरो बढ़ा लेंगे और यहाँ पर सौ एकम क्या सौ, तो ये रहा आपका क्या ऑप्शन, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो वन। तो यानी ये आपका ऑप्शन नंबर क्या है देख लीजिए, जीरो पॉइंट वन दिया है, ये भी आपका ऑप्शन नहीं सही है, गलत है। जीरो पॉइंट जीरो वन ये भी ये जो है आपका सही है, ऑप्शन नंबर क्या है B, zero point zero one. Clear है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर बीस को कि प्रश्न नंबर बीस कैसे हल होगा। प्रश्न नंबर बीस आपको दिख रहा है, दिया है कि आठ का पावर दो बटा में तीन का मान ज्ञात कीजिए, जो कि आपका ऑप्शन भी दिया गया है। चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं। क्या फ्रेंड्स आठ को हम लोग लिख सकते हैं दो का पावर तीन, दो का यदि तीन बार गुणा करते हैं तो आठ मिलेगा। आप पहले से घात है दो बटा में तीन, तो तीन से तीन कट गया, दो का घात हो जाएगा दो, और दो दूनी कितना हो गया फ्रेंड्स चार। ऑप्शन नंबर आपका क्या सही है मिलाइएगा, तीन चार दो और एक। ऑप्शन नंबर बी है आपका चार। ये रहा आपका क्या आंसर। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपको दिख रहा है, ठीक है।
चलिए सॉल्व कर लेते हैं भाई इसको भी। याद रखेंगे आप लोग, ये जो करणी लगा हुआ है तो करणी का मतलब यह हुआ दो दो का जोड़ा, क्योंकि करणी के बाहर यहाँ पर कोई भी मान नहीं है तो यह वर्गमूल हो गया, ठीक है। लेकिन इसमें दो आठ है, इसमें चार आठ है ना, यानी कि दो जो है चार बार है, दो इसमें याद रखेंगे दो जो है कितना बार है, चार बार, तो दो चार बार है तो दो दो का जोड़ा बनाएंगे तो कितना दो, दो दो का जोड़ा बना, थोड़ा विस्तार से समझ लीजिए भाई, समझ में नहीं आ रहा है तो विस्तार से समझ लीजिए। प्लस थ्री अंडर रूट में है ना, चौंसठ को क्या, चौंसठ का तीन बार जरा गुणनखंड कीजिए कि चौंसठ को ऐसा अंक लिखिए लीजिए जिसका गुणा करने पर चौंसठ आ जाए तीन बार में, तो चार चौको सोलह चौको चौंसठ, तो यह हो जाएगा चार गुणे चार गुणे क्या चार, आप प्लस चार का इसका जोड़ा आठ है ना, तो आठ दो आठ बार है तो चार चार का जोड़ा बनाएंगे तो यह आपका हो जाएगा कितना, यहां से रख लीजिए, यह हो जाएगा दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, समझ में आ रहा है तब तो ठीक है, नहीं जिसको समझ में आ रहा है वो समझ लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। यहाँ से आप लोग ज़्यादा मान रहेगा तो लिखने में परेशानी होगी, थोड़ा हम लोग विस्तार से समझ लेते हैं, क्या कुछ बच्चों को जो है कि समझ में आएगा भी नहीं। इसमें चार, इसमें जो एक दो दो का जोड़ा बनाना है, ठीक है, इसमें जो है तीन तीन का जोड़ा बनाना है, और इसमें जो है आपका कितने का बनाना है, चार चार का बन गया। नहीं है तो चार को भी तोड़ सकते हैं, उसके बाद तीन तीन का जोड़ा बना सकते हैं। यहाँ से हो जाएगा, इसमें से एक दो बाहर, इसमें से एक दो बाहर, आप प्लस इसमें से एक चार बाहर, इसमें से एक दो बाहर, इसमें से एक दो बाहर, ठीक है। तो अब यहाँ से कितना हो जाएगा आपका, दो दूनी के चार हुआ प्लस चार हुआ आप प्लस दो दूनी के चार, चार चार आठ और चार कितना बारह। ऑप्शन जरा देखिएगा, दिया हुआ है ए बारह दिया हुआ है, बी दिया हुआ है सोलह, सी दिया हुआ है अठारह और जो डी है वह डी कितना दिया हुआ है चौबीस दिया हुआ है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही है जो कि आपका कितना है बारह, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर, चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर बारह। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखें, क्वेश्चन नंबर बाईस है, क्वेश्चन नंबर बाईस को आप लोग याद रखेंगे कि जो पहला दिन आपका चला था तो पहले दिन में भी आपका जो है कि ऐसा ही क्वेश्चन आया था जो कि आपका जो है कि दूसरे दिन में भी आ गया है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, वह सबसे छोटी धन पूर्णांक संख्या यानी कि धन पूर्णांक जिसे तीन सौ बानवे से गुणा करने पर गुणनफल एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो होगा, यानी कि जो कि आपका ऑप्शन दिया है छः है, पाँच है, तीन है और क्या है दो। तो सबसे पहले इसका सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो भी आपका वैल्यू दिया हुआ है तीन सौ बानवे, इसका पहले हम लोग गुणनखंड बनाएंगे और गुणनखंड करने के बाद गुणनखंड करने के बाद हम लोग जोड़ा बनाएंगे दो दो का, जिसका जोड़ा नहीं बनेगा जितने की कमी होगी यानी कि उससे ही मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आसानी से जो है कि हम लोग का पूर्ण वर्ग बन सकता है, क्योंकि आप जो है कि पहले भी पढ़ चुके हैं तो इसको जो है कि आप खुद सॉल्व कर सकते हैं। चलिए दो से डिवाइड करेंगे पहले, दो से नहीं कटेगा तो तीन से, दो एकम दो, तो यह हो गया उन्नीस हुआ, दो नवा अठारह हो गया, दो छः के क्या बारह, फिर दो से दो नवा अठारह, दो आठ सोलह, फिर दो से कटाइएगा, दो चौके आठ, दो नवा अठारह, फिर सात से अब कटेगा सात सत्ते उनचास, सात एकम क्या सात। क्लियर है, यानी कि आपका हो गया दो गुणे दो गुणे दो गुणे सात गुणे सात गुणे क्या सात, यानी कि वर्गमूल की बात हो रही है, यानी कि कह रहा है कि पूर्ण वर्ग की बात हो रही है तो दो दो का जोड़ा बनाएंगे तो इसका बन गया, इसका बन गया, बच गया क्या दो। तो दो को एक जोड़ा बनाने के लिए कितने दो की कमी है, एक दो की, यानी कि एक दो से इसमें मल्टीप्लाई हम लोग कर दें तो आसानी से जो है कि यह पूर्ण वर्ग बन सकता है। तो आपका आंसर मिला दो, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा सही है, डी, जो कि ऑप्शन आपका क्या है डी है, कि दो से यदि हम लोग गुणा कर दें तो आसानी से जो है कि यह आपका जो है कि एक पूर्ण वर्ग बन जाएगा। क्लियर हुआ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस आपको दिख रहा है क्या है कि थ्री अंडर रूट जो है यानी कि तीन करणी में जो है कि आठ है बाटा में करणी में सोलह भाग एक करणी में है सोलह, करणी में जो है कि सौ बाटा में उनचास गुणे तीन करणी में एक सौ पच्चीस बराबर है, जो कि आपका ऑप्शन दिया है सात बटा में चार, तीन बटा में चार, माइनस दो और एक। आपका ऑप्शन सही है। कौन सा आपका ऑप्शन सही है, चलिए सॉल्व करते हैं। करणी में तीन है तो इसका मतलब कि घनमूल, तो आठ का घनमूल कितना है, दो होता है, पता है आपको। आइए करणी में सोलह है सिर्फ, तो आपका सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार होता है। अब डिवाइड आया आ गया, और सौ का वर्गमूल कितना होगा दस, और उनचास का वर्गमूल कितना होता है सात, और गुणे है तो गुणे लगाइए, और घनमूल आ गया, करणी में तीन है यानी कि करणी के अंदर तीन है तो घनमूल का मतलब हुआ, और एक सौ पच्चीस का घनमूल निकालेंगे तो कितना होता है पाँच, पाँच पचे पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस, ठीक है। चलिए दो एकम दो, दो दूनी के चार, एक बटा में दो गुणे, यहाँ पर भाग का चिन्ह है तो गुणे का चिन्ह लगाएंगे तो यह भिन्न पलट जाएगी, सात बटा में दस और गुणे कितना फ्रेंड्स पाँच, तो पाँच दूनी के दस, तो यह हो जाएगा सात बटा में चार। कितना मिला फ्रेंड्स सात बटा में चार, जो कि आपका ऑप्शन क्या है देखते हैं। आपका ऑप्शन है ए, आपका ऑप्शन नंबर क्या सही है, ए सही है सात बटा में चार, बी है तीन बटा में चार, सी है माइनस दो और डी है जो कितना एक, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है ए। ये रहा आपका क्या आंसर। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिए। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चौबीस।
क्वेश्चन नंबर जो है कि चौबीस है, याद रखेंगे आपको जो है कि पहले दिन में भी इस, इस टाइप का जो है क्वेश्चन बता चुके हैं हम। कह रहे हैं कि छात्रों के एक समूह में प्रत्येक छात्र से उतने ही पैसे लिए गए जितने इस समूह में छात्र थे। यदि कुल धन उनसठ दशमलव दो नौ रुपया एकत्रित हुआ, याद रखेंगे ये थोड़ा मिस्टेक जो है कि मिसप्रिंट हुआ है, ये उनसठ सौ जो है कि उनतीस रुपया होना चाहिए, यानी पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस रुपया होना चाहिए एकत्रित हुआ, तो समूह में कितने छात्र से छात्र थे, यानी कि ऑप्शन दिया गया है सड़सठ, दूसरा ऑप्शन है सतहत्तर, सतासी और कितना है संतावन, यानी कि ये समूहों की संख्या है, यानी छात्र जो है कितने आपके हैं। क्लियर है? तो याद रखेंगे कोई भी छात्र पॉइंट में आपका नहीं होगा, तो इसमें आपका पॉइंट में कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, इसलिए ये थोड़ा मिसप्रिंट लग रहा है। तो हम लोग निकालेंगे पाँच हज़ार नौ सौ उनतीस पे, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो कह रहा है कि समूह में एक का समूह में छात्र से उतना ही पैसा लिया गया है जितने कि उस समूह में छात्र थे। तो मान लेते हैं कि समूह में कितने छात्र थे, एक्स, ठीक है। माना समूह में छात्र कितने थे, एक्स थे। आगे यक्स से रुपया क्या किया गया है, लिया गया है। कह रहे कि जितना समूह में छात्र हैं उतना ही रुपया आपका क्या किया गया है, लिया गया है, ठीक है। तो अब तो टोटल रुपया हो जाएगा यक्स गुणे यक्स बराबर टोटल रुपयों का मल्टीप्लाई कितना हो रहा है, पांच हजार नौ सौ कितना उनतीस रुपया हो रहा है, ठीक है। तो यक्स से यक्स में मल्टीप्लाई यक्स स्क्वायर हो जाएगा पाँच हजार नौ सौ उनतीस हो जाएगा, यक्स बराबर हो जाएगा अंडर रूट पाँच हजार नौ सौ क्या उनतीस, ठीक है। तो हम लोग जरा इसका वर्गमूल निकाल लें। तो वर्गमूल देखिए कैसे निकालेंगे भाग विधि से, यदि याद हो तो आसानी से हो जाएगा, याद नहीं तो वर्गमूल भाग विधि से निकाल लेंगे हम लोग। दो दो का इधर से जोड़ा लगा देंगे। वह ऐसी संख्या आप एक बताइए, यानी कि एक से दस तक ऐसी संख्या आप बताइए जिसका उसी संख्या में गुणा करने पर उनसठ के करीब पहुंच जाए। जैसे छह छवे के छत्तीस हुआ, जैसे मान लीजिए छः लेते हैं तो छः छवे छः से छः में गुणा छः छवे के छत्तीस, अभी बहुत कम है ना। सात लेते हैं तो सात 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 से सात में करेंगे सात सात उनचास, अभी अभी कम है। आठ लेते हैं तो आठ ही आठ ही कितना हो जाएगा चौंसठ। आठ लेने पर उनसठ से अधिक हो जा रहा है और सात लेने पर उनसठ से कम हो जा रहा है, यानी कि सात ले सकते हैं तो यहाँ पर सात हो जाएगा, यहाँ पर क्या सात, ठीक है। यहाँ पर भी तो लिखते हैं स्क्वायर करते हैं तो सात सात कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। अब देखिए अब मल्टीप्लाई करेंगे तो सात सात उनचास, तो यह हो जाएगा जीरो सात सत्ते उनचास हुआ, अब पाँच में से एक घटेगा, चार घटेगा एक। क्लियर है? चौदह हो गया, दस हो गया, फिर हम लोग उतारेंगे क्या, उनतीस। ये नहीं कि आप लोग सिर्फ दो उतारेंगे, ऐसे नहीं, जब वह एक साथ है तो दोनों एक साथ आएंगे, अलग अलग नहीं। अब यहाँ पर कौन सा अंक रखेंगे कि आपका एक हज़ार उनतीस के करीब पहुंच जाएगा, तो हम एक ही बार सात रखते हैं, आप अलग अलग अंक रखकर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर सात हो जाएगा, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा सात, तो सात सते सात सात चौदह को चार हुआ, हासिल एक, चार एक पाँच, यानी कि एक सौ चौवन हुआ। मल्टीप्लाई करते हैं, सात सते उनचास को नौ हासिल चार हुआ, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस चार कितना हो जाएगा, बत्तीस को दो हासिल तीन हुआ, सात एकम सात तीन कितना हुआ फ्रेंड्स, दस। आपका कट चुका है, यानी कि जब कट गया जीरो आ गया, तब इसका मतलब कि वर्गमूल कितना हुआ, सतहत्तर हुआ। यानी कि जो है टोटल सात छात्र आपके यक्स थे, तो इसका मतलब कि टोटल आपका मान यक्स का सतहत्तर आया है, तो छात्रों की संख्या कितनी थी, सतहत्तर थी, तो प्रत्येक छात्र से कितना रुपया लिया गया, सतहत्तर रुपया। ऑप्शन देखिए भाई, ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, ऑप्शन नंबर क्या सही है, बी। ये रहा आपका क्या आंसर। क्लियर है? चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपको दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि यक्स प्लस यक्स कोष्टक पच्चीस है, कोष्टक में सात धन तीन करनी में पाँच, दूसरे कोष्टक में सात माइनस तीन करनी में पाँच का वर्गमूल है, जो कि आपका ऑप्शन दे रहा है चार करनी में पाँच, तीन करनी में पाँच, और जो है कि आपका लास्ट ऑप्शन है डी जो है कि दो। ठीक है, चलिए सॉल्व कर लेते हैं। याद रखेंगे फ्रेंड्स, दोनों मान सेम है लेकिन एक में जोड़ा गया एक में घटाया गया है, तो हम लोग तुरंत पता चल गया होगा कि ए प्लस बी जो सरसमिका होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कि दोनों मान सेम हो, एक में जोड़ा गया है एक में घटाया गया हो, तो इसका फार्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस क्या बी स्क्वायर, यानी कि पहले का स्क्वायर माइनस दूसरे का क्या स्क्वायर। चलिए आते हैं उसी के अनुसार, तो पहले का स्क्वायर सात का स्क्वायर माइनस दूसरे का स्क्वायर तीन करनी में पाँच का क्या स्क्वायर। क्लियर है? सात सते उनचास हुआ माइनस करनी में तीन, करनी में पाँच गुणे तीन करनी में क्या, इसका दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, दो बार मल्टीप्लाई करें तीन तिली के नौ, तो यह हो जाएगा नौ गुणे आप पाँच से पाँच में, याद रखेंगे करनी वाला गुणा जो है कि आप लोग याद रखेंगे अलग होता है और बराबर होता है, तो कैसे होता है, ये जो दोनों मान करनी वाला सेम है तो सिर्फ आपका पाँच हो जाएगा। यदि अलग अलग होता, यह तीन होता, यह करनी में पाँच होता, तो तीन पाँचे पंद्रह, करनी में पंद्रह होता, लेकिन यह सेम है यानी कि एक ही मान है तो सिर्फ आपका पाँच, तो नौ पाँचे कितना पैंतालीस। तो यह हो गया क्या, पैंतालीस हो गया। तो यहाँ से उनचास में से पैंतालीस घटा घटा देंगे फ्रेंड्स तो आपका कितना हुआ। लेकिन इसमें आपको एक बात और पूछ रहा है, याद रखेंगे, का वर्गमूल भी पूछ रहा है ना, तो इसका क्या निकालेंगे आप, वर्गमूल निकालेंगे। तो चार है तो चार का वर्गमूल कितना हुआ, दो। तो फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए नहीं है, आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, जो कि आपका क्या है, दो। वर्गमूल हम भूल गए थे कि वर्गमूल भी निकालना है, क्लियर है। ये आपका ऑप्शन नंबर क्या हुआ, डी। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस। प्रश्न नंबर जो है कि छब्बीस है, वह कौन सी न्यूनतम संख्या है जिसे 0.000326 से घटाने पर एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो। याद रखेंगे फ्रेंड्स, अभी जो है कि आपका स्टार्टिंग में जो है प्रश्न नंबर जो है कि 16 आपको बताया गया था, वही प्रोसेस सेम हम आपको लेकर चलेंगे प्रश्न नंबर किसमें, 26 में। आपको ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, तो हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें हम लोग जोड़ा बनाएंगे। देखिए पॉइंट जब रहता है तो पॉइंट के इस साइड से हम लोग जोड़ा बनाते हैं और पॉइंट के पहले वाला इस साइड से, ठीक है। तो इसमें देखिए जो जहां तक जीरो है, यह एक जोड़ा है, ये भी एक है, तो इसमें एक जीरो बढ़ा सकते हैं क्योंकि जीरो का महत्व है नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पर एक ही जीरो रहने चाहिए, दो जीरो बढ़ाकर जोड़ा लगा सकते हैं, कोई बात नहीं। तो एक जीरो पॉइंट बढ़ेगा, यहाँ पर भी एक जीरो है तो एक जीरो ऐसे बढ़ जाएगा। अब इसमें अंक भी है तो यहाँ पर देखिए तीन लाना है, तो वह कौन सी संख्या है जिसका उसी संख्या में गुणा करने पर तीन से अधिक नहीं होना चाहिए। यदि एक लेते हैं तो एक एक कम एक, अभी तीन से कम है, दो लेते हैं तो दो दूनी के चार, तीन से अधिक हो जा रहा है, यानी कि एक लेंगे हम लोग, क्या लेंगे, एक, ठीक है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए। अब यहाँ से एक एक यह दो हो जाएगा, क्लियर है। अब देखिए अब एक ही कम एक, तो यहाँ पर लिखेंगे क्या, एक। अब देखिए लिखने के लिए जब घटाएंगे हम लोग तो तीन में से एक घटेगा तो कितना हुआ, दो हुआ, जीरो हो गया। अब इसके बाद ये भी जीरो, ये भी जीरो, अब पॉइंट क्या है, जीरो, सभी हम लोग उतारते चलेंगे, ठीक है। इसके बाद ये दो हो गया। अब इसके बाद देखिए दो है और यहाँ पर कोई भी अंक रखेंगे तो इक्कीस हो जा रहा है, यहाँ पर दो ही हो रहा है, तो बहुत कम है। इसके बाद हम उतारेंगे क्या, छब्बीस, ठीक है। दो सौ कितना हुआ, छब्बीस हुआ, दो सौ छब्बीस नहीं बोलेंगे भाई, पॉइंट है ना, यानी कि दो दो छः ऐसे आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या रखेंगे कि आपका 226 से अधिक ना हो। तो यदि हम लोग न रखते हैं तो न रखेंगे, रखने के बाद यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो बहुत अधिक हो जाएगा। तो यदि हम लोग आठ रख कर देखते हैं एक बार, ठीक है, आठ आठ सोलह हो गया, हासिल एक, दो और एक क्या हुआ तीन। अब आठ ही आठ चौंसठ, चौंसठ को चार हासिल छः, आठ दूनी के सोलह, छः कितना हो जाएगा बाईस। समझ में आ रहा है? चलिए छः में चार घटेगा दो हो जाएगा, जीरो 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 और क्या जीरो। क्लियर है? यानी कि हम लोग जो है फ्रेंड्स, यदि हम लोग zero point zero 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 दो यदि हम लोग इसमें से घटा दें तो आसानी से हम लोग का पूर्ण वर्ग बन जाएगा। यानी कि घटाना पड़ेगा क्या, zero point zero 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 दो। ठीक है, ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन आपका दिया है, ए दिया है zero point zero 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 चार, दूसरा दिया है zero point zero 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 दो और तीसरा दिया है सी दिया है जीरो पॉइंट जीरो फोर, जो डी दिया है जीरो पॉइंट जीरो टू दो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी सही है, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, यानी कि आपका होगा zero point zero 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 दो। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि सत्ताईस को, कि प्रश्न नंबर सत्ताईस कैसे हल करेंगे। प्रश्न नंबर सत्ताईस देख लेते हैं। ऑप्शन दिख रहा है, कह रहा है कि जो आपका मान दिया गया है ये जो मान है बराबर है, जो कि आपका ऑप्शन भी दिया गया है। तो हम लोग देखेंगे कि इस ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन आपका सही है। तो चलिए सॉल्व करके देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, यहां से देखिएगा, याद रखेंगे आप लोग कि जो ये मान है आपका, जो भी ये मान दिया गया है इसमें से हम लोग करेंगे क्या, देखिए सबसे पहले तो पॉइंट देखिए, पॉइंट जो है कि दोनों मान अंश और हरों में जो है कि पॉइंट बराबर है। तो अंश और हरों में पॉइंट जब बराबर अंकों पर है तो अंक वाले के अंक वाले से जो पहले ये जीरो है शेष शेष जीरो आप छोड़ दीजिए, क्योंकि जब मल्टीप्लाई करेंगे एक पर एक पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक पर आठ जीरो बढ़ा करके यदि हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं अंश और हर में, तो इसमें से जो है कि आपका टोटल ये जीरो आपका क्या होगा, हट जाएगा। ठीक है, तो आपका हो जाएगा क्या, बारह पच्चीस, आप बाटा में आपका हो जाएगा तिरपन क्या उनतीस। ठीक है, अब बारह पच्चीस का जो है कि एलसीएम कितना होगा, एलसीएम कह रहे हैं बारह पच्चीस का जो है कि वर्गमूल कितना होगा, तो बारह पच्चीस का वर्गमूल आपका हो जाएगा कितना, पैंतीस हो जाएगा, और बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल पैंतीस हुआ, और जो तिरपन उनतीस का जो वर्गमूल है आपका कितना हो जाएगा, तिहत्तर। तो जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, आपका ऑप्शन दिया गया है पच्चीस बटा में सतहत्तर, पैंतीस बटा में तिहत्तर, पैंतीस बटा में सतहत्तर और इसके बाद दिया है आपका पच्चीस बटा में क्या तिहत्तर। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी, पैंतीस बटा में कितना आया है तिहत्तर। फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे, हम जो है कि यहाँ पर डायरेक्ट हम मान रख दिए हैं। यदि आप जिस तरह से अभी जो है कि प्रश्न नंबर 26 को हल किए हैं, जिस तरह से प्रश्न नंबर 16 को हल किया गया है, वैसे ही प्रोसेस फ्रेंड्स आप लोग निकालेंगे। 12 25 का जो है कि वर्गमूल निकालेंगे ऐसे करके। इसके बाद आप लोग निकालेंगे जो है कि तिरपन और किसका उनतीस का हम आप लोग जो है कि ऐसे वर्गमूल निकालेंगे। तो आप लोग वर्गमूल समझ लिए हैं, यदि नहीं समझ पाए हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, उसका जो विधिवत से जो है कि उसका वीडियो अलग से बना दिया जाएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं। यानी कि आपका ऑप्शन नंबर क्या था फ्रेंड्स, बी। आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही था। पैंतीस बटा में जो है आपका कितना है तिहत्तर। ठीक है, चलिए ये रहा आपका क्या आंसर। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करते रहिएगा। चलिए देखते हैं अट्ठाईस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को कैसे हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठाईस है, अट्ठाईस क्वेश्चन नंबर आपको दिख रहा होगा कैसे जो है कि आपका प्रश्न है, जो कि ऑप्शन भी कुछ दिया गया है और जो कि आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे ये आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अट्ठाईस भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, चौबीस भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और आपका जो है कि सोलह नंबर भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग इसको जो है कि ज़्यादा ध्यान से आप लोग पढ़िएगा। तो चलिए फ्रेंड्स लेकर चलते हैं आपको प्रश्न नंबर अट्ठाईस में, प्रश्न नंबर अट्ठाईस कैसे सॉल्व करेंगे। चलिए फ्रेंड्स हम लोग जो है कि सॉल्व कर लेते हैं कि जो है कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। ये आपका है करणी में माइनस करणी में तीन है प्लस ये आपका है थ्री प्लस ये एट है अंडर में। ठीक है, देखिए ये जो सेवन है यानी कि जो सात है, सात को क्या हम लोग लिख सकते हैं चार प्लस तीन आ प्लस और चार को हम लोग लिख सकते हैं दो गुणे करणी में क्या दो गुणे दो और करणी में कितना तीन। ठीक है, इसलिए लिखे हैं क्योंकि हम लोग जो है कि फार्म आप आसानी से जो है कि हम लोग का जो है कि फार्म बन सके। माइनस थ्री प्लस अंडर में आपका है थ्री प्लस ये हो जाएगा एट अंडर में चार को हम लोग लिख सकते हैं दो का क्या स्क्वायर प्लस तीन को लिख सकते हैं करणी में तीन का क्या स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस टू गुणे टू करणी में कितना थ्री। ठीक है, इतना।
यहाँ से हो जाएगा अंडर में माइनस करनी में तीन प्लस अंडर में हो जाएगा तीन प्लस ये हो जाए एट करनी में। अब ये टोटल जो फार्मूला आपका बना है, ये फार्मूला है आपका टू प्लस अंडर में थ्री का क्या स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो फिर आपका मान ये मिल जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से चलते हैं, अंडर में आपका हो जाएगा माइनस करने में थ्री प्लस करने में थ्री प्लस एट करने में। अब देखिए इसका जो है कि यदि हम लोग देखिए स्क्वायर है अब करनी है तो दो दो का दो का जोड़ा बनाएंगे तो स्क्वायर हट जाएगा, अब करनी भी हट जाएगी, वर्गमूल पड़े हैं ना, ये आपका हो जाएगा टू प्लस करने में कितना थ्री। इसके बाद यहाँ से हो जाएगा अंडर में माइनस करने में थ्री प्लस, अब ये हो जाएगा करने में तीन, ठीक है, तीन को फिर लिख सकते हैं क्या, करनी में तीन का क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर लिख सकते हैं। इसके बाद प्लस आठ दोनों के क्या सोलह, और यहाँ से हो जाएगा प्लस आठ करने में कितना तीन, और सोलह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, चार का स्क्वायर लिख सकते हैं। और फिर ये आपका फार्मूला बन गया, आपका हो गया करनी में माइनस करनी में तीन, आप प्लस ये फार्मूला आपका बन गया है चार प्लस करनी में तीन, या करनी में तीन को पहले रख सकते हैं, करनी में तीन और प्लस क्या चार का क्या स्क्वायर, ठीक है, ठीक है इतना। इसके बाद फिर इसका वर्गमूल निकालेंगे तो हम लोग का हो जाएगा क्या, देखिए हम लोग का यहाँ से मिल जाएगा करनी में माइनस करनी में तीन प्लस, अब ये आपका करनी में है स्क्वायर भी है तो वर्गमूल लेंगे तो स्क्वायर हट जाएगा, आपका हो जाएगा क्या करनी में तीन प्लस कितना चार, करनी में तीन से करनी में तीन क्या होगा कट जाएगा, तो करनी में कितना हो गया चार, और चार का वर्गमूल कितना दो। तो ऑप्शन देखेंगे, आपका ऑप्शन दिया गया है, पहला दिया है एक, दूसरा दिया है दो, तीसरा दिया है तीन और डी दिया है आपका आठ। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही है, बी। आपका कितना हो गया दो। ये रहा आपका क्या आंसर। तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में जो है कि शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर जो है कि हम लोग उनतीस देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर उनतीस को कैसे हल करेंगे। तो प्रश्न नंबर आपको जो है कि उनतीस दिख रहा है कि प्रश्न नंबर उनतीस में आपको क्या करना है, कह रहा है कि बराबर है, आपका ऑप्शन भी दिया गया है किसके बराबर होगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसको। ये आपका देखिए याद रखेंगे इस ये भी जो है कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में हम लोग चेंज करेंगे इन तीनों मानों को, ठीक है। तो आपका यह ए स्क्वायर का काम करेगा, ये किसका बी स्क्वायर का, ठीक है। इसके बाद हम लोग को इसको दो है कि दो गुणे के रूप में लेना है। तो देखिए ये वाला तो आपका मान मिल रहा है, ठीक है, लेकिन ये वाला मान नहीं मिल रहा है। तो चार जीरो दशमलव चार जीरो चार को हम लोग तोड़ सकते हैं ऐसे zero point seven eight seven nine eight का स्क्वायर यानी कि प्लस इसको हम लिख सकते हैं दो गुणे जीरो दशमलव दो जीरो दो, क्योंकि मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर इतना मिल जाएगा, और गुणे जीरो दशमलव सात नौ आठ आप प्लस, और ये आपका हो जाएगा जीरो दशमलव दो जीरो दो का क्या स्क्वायर, आप प्लस कितना है बाहर वन, ठीक है। हम लोग तोड़ के जो है कि हम आपको सिखा दिए, बता दिए हैं कि आप जो है कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे आपका जो है कि फार्मूला लागू किया जा रहा है अंडर में। अब ये फार्मूला आपका बन चुका है क्या, ए का मान ये है जीरो पॉइंट सेवन नाइन एट, ठीक है, और प्लस, और ये जो है आपका बी का मान है तो जीरो पॉइंट टू जीरो टू का क्या स्क्वायर, आप प्लस वन ये क्या है बाहर। तो अब इसका हम लोग वर्गमूल निकालेंगे तो आपका हो जाएगा, देखिए सिर्फ आपका वर्गमूल निकालेंगे तो घात हट जाएगा, और इन दोनों को जोड़ देंगे तो आठ और एक कितना हो जाएगा नौ, ठीक है, आठ और आठ और दो दस हुआ, और नौ में जीरो जोड़ेंगे तो नौ हुआ, एक दस को जीरो हासिल एक, और सात दो नौ और नौ एक हासिल कितना हुआ दस। पॉइंट कितने अंक पे, तीन अंक पे, एक दो तीन, आपका एक हो गया, आप प्लस कितना हुआ दो, प्लस वन हुआ। तो यहाँ से जब दशमलव के बाद जब जीरो है, जीरो है तो उसको छोड़ दीजिए, वन प्लस वन हो जाएगा इजकल टू कितना टू, यानी कि ऑप्शन आपका क्या सही है, ऑप्शन आपका दिया है जीरो, दो दिया है, वन पॉइंट फाइव नाइन सिक्स दिया है, जीरो पॉइंट फोर जीरो फोर, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन देखिए बी, ऑप्शन बी आपका क्या है दो है, तो ये रहा आपका क्या आंसर, ऑप्शन नंबर बी। आप ऑप्शन जो है कि मिला सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आप जो है कि स्टार्ट कर किया जा रहा है तीस, क्वेश्चन नंबर तीस को देख लेते हैं जो कि आपका अंतिम क्वेश्चन है। तो जाते जाते आप लोग जो है कि वीडियो को लाइक कीजिए और दो शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों में, लाइक करना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कह रहा है कि प्रश्न नंबर तीस कह रहा है कि यदि पचास बटा में x बराबर x बटा में बारह दशमलव पाँच हो तो x का मान ज्ञात कीजिए, जो कि आपका ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। इसका जो है कि हम लोग तिर्यक मल्टीप्लाई करेंगे तो x से x में हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और पचास से इसमें गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा फ्रेंड्स पच्चीस, यह हो जाएगा छः सौ कितना पच्चीस। मल्टीप्लाई करके हम दिखा देते हैं, जीरो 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 हो जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस को पाँच हासिल दो हुआ, पाँच दूनी दस दो बारह को दो हासिल एक हुआ, पाँच एक पाँच और क्या छः, यानी कि छः दो पाँच जीरो, पॉइंट एक अंक पे कटेगा क्योंकि इसमें जो है कि एक अंक पे पॉइंट है तो पॉइंट एक अंक पे कट जाएगा, तो छः सौ कितना हुआ पच्चीस। तो यहाँ से x बराबर हो जाएगा फ्रेंड्स, ये स्क्वायर जब हटेगा तो स्क्वायर इसका हटाएंगे तो इधर जितना मान रहेगा वह करणी में आ जाता है, तो करणी में आपका कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस। एक बात याद रखेंगे, जब यह करणी में है, यदि इसका करणी हटाएंगे तो ये आपका जितना इधर जो है जितना मान रहेगा उसका स्क्वायर लग जाएगा, और यदि स्क्वायर को हटाते हैं तो दूसरे तरफ क्या लग जाएगा करणी। तो ये हो जाएगा x बराबर 625 का वर्गमूल निकालिए, यदि याद नहीं है तो 625 का वर्गमूल निकाल लेंगे आप लोग जोड़ा बना करके ऐसे, तो आपका हो जाएगा कितना 25, क्योंकि 25 से 25 में गुणा करेंगे तो आपका कितना मिलता है 625। तो ये रहा आपका क्या आंसर। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन दिया है पच्चीस बटा में दो, चार बटा में पच्चीस, चार और क्या पच्चीस। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, आपका कितना है पच्चीस। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका वर्गमूल एवं जो है कि घनमूल था। अब हम लोग अगले दिन यानी कि तीसरे दिन आपको बताया पढ़ाया जाएगा घातांक और करणी जो है कि कैसे जो है कि सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक जो है कि हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, क्योंकि अगले दिन आपको दिया जाएगा घातांक और करणी का मान। ऐसे ही जो है कि हम लोग जो है कि पढ़ते चलेंगे। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, जाते जाते जो है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर भी अपने दोस्तों में जरूर कर दें जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं। चलिए हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, यानी कि आपको अगले वीडियो में हम लेकर चलेंगे घातांक और करणी।